नमस्कार, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। अगर आपसे बोला जाए कि एक ब्रेड के पैकेट को खरीदने के लिए आपको एक बोरी पैसे देने पड़ेंगे तो आप क्या सोचेंगे? अच्छा छोड़िए, अगर आपसे ये बोला जाए कि आपके पास 50 किलो नोटों की गड्डी हो, फिर भी आप ज़्यादा सामान नहीं खरीद सकते, तो आपका क्या रिएक्शन होगा?
अरे कहना क्या चाहते हो?
बताते हैं बताते हैं। बेतहाशा बढ़ती महंगाई और मुद्रास्फीति यानी इन्फ्लेशन से जूझ रहे इस देश का नाम है somaliland. यह अफ्रीका महाद्वीप के पूर्व में स्थित है। दुनिया के बाकी देशों ने इस मुल्क को मान्यता नहीं दी है और इसे somalia का ही हिस्सा माना जाता है। इसके बावजूद यहाँ के लोगों ने खुद को स्वघोषित देश बना लिया है। दरअसल somalia में वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में गृह युद्ध छिड़ा था, जिसके बाद ये देश somaliland अस्तित्व में आया। वैश्विक मान्यता न मिलने की वजह से यह देश आर्थिक रूप से आज तक अपने पैरों पर खड़े नहीं हो पाया है। यहाँ पर रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य का बुरा हाल है। इस देश की करेंसी सोमाली shilling की हालत बेहद खस्ता है, इतना कि यहाँ एक ब्रेड भी खरीदने के लिए बोरी भर पैसे देने पड़ते हैं। दुनिया के बाकी देशों में इस देश की मुद्रा की कोई वैल्यू ही नहीं है। यहाँ पर मुद्रास्फीति की दर भी बेतहाशा बढ़ चुकी है। ये करेंसी भी सिर्फ 500 और 1000 के नोटों की होती है। दुकानदार उन नोटों को गिनने के बजाय उनका वजन करके ब्रेड का पैकेट देते हैं। somaliland में जगह-जगह लोगों ने फुटपाथ पर अपनी दुकानें लगा रखी हैं। इस स्वघोषित देश को दुनिया के सबसे गरीब मुल्कों में गिना जाता है, जहां वे सोमाली shilling को डॉलर में एक्सचेंज करते हैं। फिलहाल वहां पर एक डॉलर की कीमत पचासी सौ shilling है। somaliland में फिलहाल 100, 500, 1000 और 5000 रुपए के नोट ही प्रचलन में हैं। उसके नीचे के नोट वहां सर्कुलेशन से आउट हो चुके हैं। हैरान करने वाली बात तो ये है कि somaliland में 10 डॉलर से 50 किलो shilling खरीदे जा सकते हैं। वहीं इतने पैसे देकर भी आप अधिक सामान नहीं खरीद पाएंगे। और अब बेचारे somaliland के लोगों की चिंता है कि उनकी ये मुद्रा कभी भी बेकार हो सकती है। उन्हें डर है कि मुद्रास्फीति और महंगाई से निपटने के लिए सरकार पुराने नोटों को बंद कर नई करेंसी ला सकती है, जिसके चलते अब अपने पास मौजूद करोड़ों रुपए के करेंसी नोटों को बेहद कम धनराशि में डॉलर में एक्सचेंज करवा रहे हैं, जिससे उन्हें नोटबंदी होने पर दिक्कत न हो। फिलहाल इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें और नोटिफिकेशन बेल दबाना न भूलें, जिससे हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।